राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जीवन यात्रा में जनवरी का माह महत्वपूर्ण रहा है। 9 जनवरी 1915 को वे हमेशा के लिए अफ्रीका छोड़कर भारत लौटे। 10 जनवरी 1908 को उन्होंने निष्क्रिय प्रतिरोध के स्थान पर सत्याग्रह शब्द दिया। 4 जनवरी 1932 को उन्हें बिना मुकदमा चलाए जेल में डाल दिया गया था। 12 जनवरी 1948 को उन्होंने उपवास प्रारंभ किया। 18 जनवरी 1948 को उपवास तोड़ा। 20 जनवरी 1948 को उन्हें मारने का दसवीं बार प्रयास किया गया। 30 जनवरी 1948 को उनकी हत्या हुई। यहाँ हम बात कर रहे हैं 9 जनवरी 1905 की, जब वे हमेशा के लिए अफ्रीका छोड़कर भारत लौटे। हमने, भारत ने अफ्रीका को वकील दिया था। अफ्रीका ने भारत को सत्याग्रही दिया। अफ्रीका में किए गए अनेक अनेक आंदोलनों ने गांधी को गांधी की भारत में पहचान बना दी थी। वहाँ उन्होंने अनेक मांगों के लिए सत्याग्रह किया, अनेक बार जेल गए। उनको जान से मारने का प्रयास भी किया गया, लेकिन अहिंसा के पुजारी ने बार बार आक्रमणकारियों को माफ़ कर दिया। भारत आने पर उनके राजनीतिक गुरु गोखले ने कहा कि आप एक वर्ष तक कोई राजनीतिक गतिविधि न करें, देश का भ्रमण करें। गांधी ने यही किया और हमें राष्ट्रपिता महात्मा गांधी मिले।